नहमाया की पुस्तर अध्याय साथ जब शहर पनाह बन गई और मैंने उसके फाटक खड़े के और द्वारपाल और गवईये और लेविये लोग ठैराए गए तब मैंने अपने भाई हनानी और राजगण के हाकिम हनन्यहा को यरुशलिम का अधिकारी ठैराया क्योंकि यह सच्चा पूरुश और बहुत एरों से अधिक परमिश्वर का भै मानने वाला था मैंने उनसे कहा जब तक घाम कड़ा न हो तब तक यरुशलिम के फाटक न खोले जाए और जब पहरुए पहरा देते रहे तब ही फाटक बंद किये जाए और बेड़े लगाये जाए फिर यरुशलिम के निवासियों में से तू रखवाले ठायरा जो अपना अपना पहरा अपने अपने घर के सामने दिया करे नगर तो लंबा चवड़ा था परन्तु उसमें लोग थोड़े थे और घर नहीं बने थे तब मेरे परमशर ने मेरे मन में यहाँ उपचाया कि रईसों, हाकीमों और प्रजा के लोगों को इसलिए इकटे करो कि वे अपनी-अपनी वैंशावली के अलुसार गीने जाए और मुझे पहले-पहल यरुशलिम को आय हो का वैंशावली पत्र मिला और उसमें मैंने यो लिखा हुआ पाया कि जिनको बाबल का राजा नबुखद्ने सर बंधुआ करके ले गया था उनमें से प्रांथ के जो लोग बंधुआई से छूटकर यरुशलिम और यहुदा के अपने-पने नगर को आये थे वे ये हैं जरुबा बिल, एशू, नहमायाह, अजर्याह, राम्याह, नहमानी, मुर्दके, बिल्शान, मिस्पेरेद, बिगवे, नहूम और बाना के संग इस्ट्राइली प्रजा के लोगों की गिंती यह है अर्थात परोश की संथान, दोहजार एकसो बहत्तर सपत्या की संथान, तीनसो बहत्तर आरह की संथान, छहसो बावन पहत्मो आप की संथान एशू और ओबाह की संथान, दोहजार आठसो अठाराह इलाम की संतान 1254, तु की संतान 845, जक्के की संतान 760, बिन्नुई की संतान 648, बेबई की संतान 628, अजगात की संतान 2322, अदोग की काम की संतान 667, बिगवई की संतान 2067, आदिन की संतान 655, हिचकिया की संतान आतेर के वन्ष में से 98, हाशुन की संतान 328, बैसे की संतान 324, हारीप की संतान 112, गिबोन की लोग 95, बैतलहेम और नतोपा के मनुष 188, अनातोथ के मनुष 128, बेत जमावेत के मनुष 42, केरियत तैरीम, कपीर और बेरोथ के मनुष 743, रामा और गेबा के मनुष 621, मिकपास के मनुष 122, बैतल और एके मनुष 123, दूसरे नबो के मनुष 52, दूसरे इलाम के संतान 1254, खरीम के संतान 320, यरिहो के लोग 345, लोद हादीद और ओनों के लोग 721, सना के लोग 3930, फिर याजक अर्थात एशु के गराने में से, यदायहा के संतान 973, इम्मेर के संतान 1052, पशुहूर के संतान 1247, हारिम के संतान 1017, फिर लेविय ये अर्थात होदवा के वंश में से, कदमियल की संतान, एशु के संतान 74, फिर गवये ये थे, अर्थात आसार की संतान 148, फिर दौरपाल ये थे, अर्थात शल्लूम की संतान, आतेर की संतान, तल्लूम की संतान, अकूब की संतान, हतिता की संतान, और शोबय की संतान को सबको मिलकर 138 फिर नतीन अर्थात सिहा की संतान हसुपा की संतान तबबाओत की संतान केरोन की संतान सिहा की संतान पादोन की संतान लबाना की संतान हगबा की संतान शल्मय की संतान हनान की संतान गिद्दिल की संतान गहर की सद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द की संतान, गज्जाम की संतान, उज्जा की संतान, पासिह की संतान, बैसे की संतान, मुनीम की संतान, नपुशस की संतान, बकबुक की संतान, हकुपा की संतान, हरहूर की संतान, बसलीस की संतान, महिदा की संतान, हर्शा की संतान, बर्कोस की संतान, सिस्रा की संतान, तेमह की स संतान, नसीह की संतान, और हतीपा की संतान, फिर सुलिमान के दासु की संतान, अर्थात, सौते की संतान, सोपेरेत की संतान, परीदा की संतान, याला की संतान, दरकून की संतान, गिद्दिल की संतान, शपत्तिहा की संतान, हत्तिल की संतान, पोकेरेत सवाईम की संतान, और हम पोन की संतान नतीन और सुलिमान की दासों की संतान मिलकर तीन सो बयान नवे थे और ये वे है जो तेल मेलह, तेल हरशा, करूब, अद्दोन और इम्मेर से यरुशलिम को गए परंतु अपने अपने पित्रों के घराने और वह इंशावली न बना सके कि इसरायल के है वा नही अर्थात, दलायाह की संतान, तुबिहा की संतान, दकुदा की संतान जो सब मिलकर छोसो बयालिस थे और याजकों में से हुबायाह की संतान, हकोस की संतान और बरजले की संतान जिसने गिलादी बरजले की बेटियों में से एक को बहा लिया था और उन्ही का नाम रख लिया था इन्होंने अपना अपना वनिशावली पत्र और और वनिशावली पत्रों में ढूंडा परन्तु न पाया इसलिए वे अशुद्ध ठहर कर याजक पत से निकाले गए और अधिपती ने उनसे कहा कि जब तक उरीम और तुम्मीम धारान करने वाला कोई याजक न उठे तब त खोड़ कर उन्हों के 7343 दास तासिया और 245 गाने वाले और गाने वालिया थी उनके घुड़े 736 खचर 245 उट 435 और गधे 6720 थे और पित्रों के घराने के कई एक मनुष्य पुरुषों ने काम के लिए दिया अधिपती ने तो चंदे में हजार दर्कमोन सोना पचास कटोरे और पांच सो तीस याजकों के अंगर खे दिये और पित्रों के घरानों के कई मुख्य मुख्य पुरुषों ने उस काम के चंदे में 20,000 दर्कमोन सोना और 2200 माने चान्दी दी और शेश प्रजा ने जो दिया वहब 20,000 दर्कमोन सोना जो हजार माने चान्दी और 67 याजकों के अंगर के हुए इस प्रकार याजक, लेविय, द्वारपाल, गवए, प्रजा के कुछ लोग और नतीन और सब इस्राइली अपने अपने नगर में बस गए